हमारे गुरुगुराम में लगातार कोरोना के केसिस बढ़ते जा रहे हैं, अधिकतर केसिस ऐसे हैं जो की एसिम्टोमेटिक हैं, और कोरोना महामारी ऐसी है कि ये किसी दवा से इसका इलाज संभव नहीं है, इसका इलाज संभव है आपकी इम्मिनिटी से, इसलिए आप प्रोड़क्ट्स हैं, वो जानकारिया भी आप लोगों के लिए हम लेकर आ हैं, हमारे साथ होमेपैथी डॉक्टर शुभी जी हैं, उनसे हम बात करते हैं कि इम्मिनिटी को इंक्रीज करने के लिए आप किस तरह किन चीजों का इस्तमाल कर सकते हैं, होमेपैथिक है, चाहे striient करें, तो क्या कुछ विकलप है हमारे पास अपनी इम्मिनिटी स्ट्रॉंग करने के लिए, इतना विजी है कि, लोग योग नहीं कर पाते हैं, वॉक नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में होमेपैथिक के जरीए किस तरह हम अपनीमिनिटी कर सकते हैं? दिखिए सबसे पहले तो मैं सबको यही कहना चाहूंगी जिस तरह से आयूश मिनिस्ट्री ने भी हमारे लिए बहुत सारे मेजर्स किये थे कि हमें डेली गरम पानी पीना चाहिए और उसके अलावा अगर हम होमियोपैथी की बात करें तो हमारी बहुत सारी ऐसी मेडिसंस हैं जो हर्ब से भी बनी हुई हैं जैसे कुछ बायो कॉंबिनेशन भी आती हैं जैसे बच्चों से लेके ओल्ड एज तक इम्मुनिटी के लिए हल्फुल होती है बट इसके लिए बहुत ही जरूरी है कि आप अपने फिजीशन से बात जो पहले से होम्योपेथिक मेडिसंस खा रही हैं आप देखेंगे की उनकी इम्मुनिटी वैसे भी थोड़ा च्टरॉंग ही होगी बिकॉस यजिवा बहुत सव्कॉनिक के लिए ना उती है जो कि हम बच्चों में भी बहुत रेगुलर्ली देते हैं जैसे है चांसी जुखाम या बुखार में उसके अलावा जैसे कैल्शियम के लिए या आईरेन के लिए भी बहुत सारी दवाईयां आती हैं इमिनिटी की अगर हम बात करें तो बहुत सारी हमारी ऐसे कुछ ँसके अलावा अश्वगंदा है उसके अलावा आप देखेंग।्च मेडिसन आती है वह सब एक उर्पन के साथ साथ हं अग्मिय॥iska लिकैनि अगर पेशट्य मेडिसन्त वहाले करता है तो बहुत ज़रूरी है कि वह तो पहले से कोई medicine तो नहीं खा रहा है, diabetic patient तो नहीं है, hypertension patient तो नहीं है, तो उसके लिए जरूरी है कि वो अपने physician से जरूर discuss करें, क्योंकि उसको क्या dose देनी है, और कितनी dose देनी है, और कितने दिन खानी है, वो बहुत जरूरी है, immunity के लिए, विकाज अगर हम सोचें कि हमने सिर्फ एक दो medicines खा ली, तो जरूरी है कि हम patient को complete समझें, कि उसके क्या symptoms है, खासी के लिए, देखिए खासी के लिए बहुत सारी दवाईया है, जुखाम के लिए बहुत सारी दवाईया है, और हर एक इनसान अलग है, और हर किसी के symptoms भी अलग होंगे, तो जरूरी है यह बह अपना जो भी physician है, उससे discuss कीजे, और आजकल जितना हमने दो महीनों में देखा है कि COVID के टाइम में होमियोपैथी बहुत अच्छे से उभर के आई है, और बहुत सारी होमियोपैथिक medicines लोगों ने खाई भी हैं immunity के लिए, और बहुत अच्छे results भी पाए गए हैं, काफी different states में और ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में throughout the world हमियोपैथी ने बहुत अच्छा नाम कमाया है, तो मुझे यही मैं सबसे यही कहना चाहूंगी कि गरम पानी ज़रूरत है तो घर से बाहर निकलिए और उसके अलावा जितना भी आप ज़रूर इस टाइम पे आप हमियोपै हो या ओल्डेज के इनसान हो सबके लिए यह सेफ ही है, ऐसा कुछ हमने पाया नहीं गया है कि इसके कोई साइड एफेक्ट्स पाये नहीं गये हैं, बढ़ हां बहुत अराम से और बहुत जल्दी क्योर में यह हेल्प करती है, जब यह कॉरोना काल आया तो उसके बाद से इ इम्यून की बात की जा रहे है कि इम्यून सिस्टम स्ट्रॉंग करना है, तो क्या ऐसे में लोग केवल यह सोचें कि केवल अभी कोरोना काल है तब तक इम्यून सिस्टम बढ़ाना है या इसको कंटिनूर रखा जा सकता है आगे भविश्य तक भी ताकि आगे भी जो और ब इसले कुछ दिनों में जो हमने देखा है हमारे क्लिनिक में भी या हमारी डिस्पेंसिंग सेक्षन में भी बहुत सारे लोग आए हैं जिन्हों ने हम्यून पएथि यह कहना चाहें कि फर्स टाइम आई हैं जिन्हों ने कभी हम्यून नहीं खाई थी और अब उनको लग रह जाए वो खांसी जुखाम हो बच्चों के लिए तो खास कर बच्चों के लिए तो मैं कहूंगी कि बहुत ही जरूरी है और क्योंकि यह बहुत ही सेफ है वैसे भी अगर आज से खाना शुरू करेंगे और अपने फिजीशन से मिलके बात करेंगे तो वो आपकी complete हिस्ट्री द से लड़ने की ताकत और शक्ति जरूर देगी सब बहुत बहुत धन्यवाद लोगों के लिए जानकारी देने के लिए और जानकारी यही है कि होमेपैथिक या आयरवेद का जितना ज्यादा आप लोग इस्तमाल करेंगे उतना ज्यादा बैटर रहेगा आपकी इम्मिन सिस स्टम आपका स्ट्रोंग होना चाहिए लेकिन आप करोना चला है तो इम्मिन सिस्टम चुकि यही एक कार्गर जो दवाई है हमारी रामा निलाज है इम्मिन सिस्टम तो इसी लिए इसकी बार-बार बात की जा रही है हमारे साथ दिवान जी आयरवेद किस तरह से हēLP करता ह जो इम्मून सिस्टम है उसको बढ़ाने के लिए जैसे कि असुकंदा है गिलोई है तुलशी है तो काफी चीज़ें जिनको लेने से आदमी की इंक्रीज होती है अभी देखा जाये तो गिलोई करास बहुत से लोगों ने डेंग्यू में जब डेंग्यू की भीमारी फैलती ह उसमें पिया भी होगा बहुत कड़वा होता है तो ऐसे में कुस टेबलेट्स भी आजकल आ गई है मार्केट में अईरुवेद की और भी चीज़े ऐसी हैं जिनका टेस्ट कड़वा लोगों को ना लगे तो ऐसी क्या विकल्प हैं अभी जो लोग अपनी इम्म्यून करने के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है तुल्शी तुल्शी लोग एक नीम गिलोई जूस है यह तुल्शी गिलोई जूस है और यह है यह एक चमच शुबर सामलो जिसे कि हमारी इम्म्यूटी बड़े इंक्रीज हो कोल्ड काफ ना हो और हम हमारी रोग प्रतिरों तक स सर्दी सर्दी खासी जो जुकाम होता है बहुत से लोगों को दिखा हो गहीं उनको फ्लू ने पकड़ लिया और जो सर्दी लग गई से हम जब इंतरे बहुत सी दवाया उपलबध है अगर इन चीजों को शुरुआत नकी любов साथ आप लोगों के पास इतना समय ना हो कि योग कर पाए या सुबह MORNING वोक कर पाए या जिम में अपना व्यायाम करपा, तो इतना समय आज के समय में नहीं है किसी के पास, तो ये एक बहतर विकल्प है अपने आप की immunity बढ़ाने के लिए, यही हमारा मकसद है कि आप लोगों को तक हम जानकरिया इस तरह की पहुंचाते रहें कैमरामेन मोनु के साथ सुनी लियादव गुरुगराम